हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains। मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और आज class 10th के प्यारे बच्चों की triangles चैप्टर की मजेदार और बढ़िया वाली प्रैक्टिस कराने के लिए लाया हूं डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन का पार्ट थ्री। पार्ट वन और टू तो देख लिया है ना, देख भी लिया है, समझ भी लिया है और अटेम्प्ट भी कर लेना यार। अटेम्प्ट करोगे तभी आगे बढ़ोगे, आगे बढ़ना है तो अटेम्प्ट भी करना है, ठीक है बॉस। आई होप आपको ये लाइंस दिल पे लगी होंगी। तो भैया अगर आगे बढ़ना हो तो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है बॉस कि इसको सिर्फ तीर निशाने पे लगा के नहीं, आपको तीर छोड़ना भी पड़ेगा। और तीर छोड़ने का मतलब है आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी यार, है ना। आलस छोड़ो, प्रैक्टिस करो। मैथ्स अच्छी बनानी है, मैथ्स में अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, मैथ्स परफेक्ट करनी है बॉस, तो सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। और एक बार अगर आपको मैथमेटिक्स से प्यार हो जाए ना, तो वो आपको फिर घड़ी देखने छुड़वा देगी, घड़ी देखना छुड़वा देगी। क्लॉक नहीं देखोगे आप, तीन तीन चार चार घंटे बैठ के मैथ्स कर लोगे भाई बॉस, तुम्हें मजा आ जाएगा। अब मैं हूं बीइंग अ टीचर, मैं छह छह सात सात घंटे डेली पढ़ाता हूं, बोर होता ही नहीं हूं, because I love maths, literally I love maths. तो मैं भी मैथ्स से प्रेम हो जाएगा ना जिस दिन बॉस, उस दिन मजा आ जाएगा। टाइम देखना भूल जाओगे कि कितना टाइम हो गया पढ़ते पढ़ते, और वही अपना टारगेट है बॉस, मैथ्स से तुम्हें प्यार कराना है ना। तो चलिए चलिए सर, triangles चैप्टर का डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस का पार्ट थ्री आज करते हैं। उसका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। डिटेल में एक एक चीज बताऊंगा, समस्या नहीं होगी सर, पूरी कोशिश रहेगी कि समस्या नाम की चीज आपसे बहुत दूर रहे। First and the foremost question, prove that the line joining the midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side. मेरे प्यारे बच्चे, तुम्हें एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं जिसको बोलते हैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी। अगर आप फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट देखते चले आ रहे हो तो आपको पता होगा कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या होता है। बच्चों गौर से सुनना, जब भी एक ट्रायंगल हो और उसकी किसी दो साइड्स को इंटरसेक्ट कर रही हो दो पॉइंट्स पर कोई एक लाइन, जैसे ये लाइन दो साइड्स पे, जैसे इसका नाम है बच्चा अपन लिखते हैं एबीसी, ठीक है बॉस। और ये मान के चलो बच्चों एक साइड है PQ, एक लाइन है PQ जो AB को AP और PB में तोड़ रही है, AC को AQ और QC में तोड़ रही है। अगर ऐसी कंडीशन आ जाए और तुमसे कहा जाए कि बॉस पैरेलल प्रूव करो कि ये इसके पैरेलल है, अगर तुम्हें पैरेलल प्रूफ करने को आ जाए तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी लगाना। अब वो लगाते कैसे हैं ये सुन लो। कन्वर्स ऑफ बीपीटी एक्चुअली ये कहता है कि अगर ये दोनों पार्ट्स जो इस लाइन के दो हिस्से हो गए, दो टुकड़े हो गए, इनका रेशियो, जैसे आप रेशियो निकालोगे एपी अपॉन पीबी, जितना भी इनके टुकड़े हुए होंगे, हो सकता बच्चा 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर हो जाए, कुछ भी हो सकता है, तो रेशियो निकालना। और बॉस जो दूसरी साइड के दो पीसेस हुए, दो टुकड़े हुए, तो ए क्यू और क्यू सी, ये जो स्प्लिटिंग हुई, तो सर इनका भी रेशियो निकालो ए क्यू अपॉन क्यू सी। अगर सर, अगर सर ये रेशियो और इसका रेशियो इक्वल आ जाता है एपी अपॉन पीबी, जो हमने यहां इन दोनों पीसेस का रेशियो निकाला वो इक्वल आ जाता है sir A Q upon Q C के। अगर ये कंडीशन आ जाए बच्चों तो आप कह सकते हो कि सर हम कन्वर्स ऑफ बीपीटी का इस्तेमाल कर रहे हैं, this is parallel to this. आप रिजल्ट बोल सकते हो कि सर अब ये दोनों पैरेलल हो गई हैं, कन्वर्स ऑफ बीपीटी इस वजह से काम करता है। ठीक है बॉस, आई होप आपको समझ में आ गया होगा यार। ठीक है, इसको इरेज करते हैं सर, ठीक है, इसको इरेज करते हैं, इसको भी इरेज करते हैं और इसको भी इरेज करते हैं और इसको भी इरेज, दोबारा बना लेंगे, टेंशन ना लो, लेकिन शुरू से बताना है मुझे तुम्हें क्वेश्चन, है ना। इसको भी इरेज, इसको भी इरेज, इसको भी इरेज। सर हमें इस क्वेश्चन में जो चीज दी गई है it is called as, it is called as, बच्चों क्या बुलाते हैं सर हम उसको, देखो बॉस, हमें जो क्वेश्चन में चीज दी गई है वो है prove that the line joining the mid points of two sides. एक लाइन है जो दो साइड्स के मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर रही है बॉस। एक लाइन है जो दो साइड्स के, ट्रायंगल के दो साइड्स के मिड पॉइंट्स को बॉस ज्वाइन कर रही है। ठीक है सर, ज्वाइन कर रही है, तो मिड पॉइंट्स तो दिए हैं सर, इसका मतलब अपन क्या लिखेंगे बॉस, सबसे पहले गिवन, अपन सबसे पहले लिखेंगे हमें गिवन क्या है। गिवन लिखा सर, हेडिंग डाली गिवन, बढ़िया सी हमने इसको अंडरलाइन किया। क्या गिवन है sir, P is the mid point of AB, P and Q, पूरा एक साथ ही लिख देते हैं, P and Q are the mid points, P and Q are the mid points of MPs लिख दे रहा हूं मैं, MP mid points of sides AB and AC respectively, of sides AB and AC respectively, AB and AC respectively. ठीक है बॉस, यस सर। ठीक है, अब अगर ये P इसका मिड पॉइंट है तो अपन कह सकते हैं सर AP और PB इक्वल होंगे। भैया निशान लगाओ, मार्क लगाओ, यस सर। तो अपन क्या कहेंगे, point number one, AP is equal to PB, yes sir, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, अगर Q इसका मिड पॉइंट है सर तो AQ is equal to QC, हाँ यार ये बात भी सही है। तो दूसरी चीज क्या मिली sir, AQ is equal to boss QC, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। अब अगर हमें PQ पैरेलल BC पता करनी है, यही तो कर रहा है वो, देखो यही तो प्रूव करना है कि line joining the mid points is parallel to third side, ये प्रूव करना है। भैया line joining the mid point है PQ, थर्ड साइड है BC, इन दोनों को पैरेलल प्रूव करना है। तो सर अपन लिखते हैं दूसरे कलर से टू प्रूव। क्या प्रूव करना है बॉस, हमें प्रूव करना है सर जो लाइन बनी मिड पॉइंट्स के ज्वाइन करने से PQ वो पैरेलल है थर्ड साइड BC से। अभी तो मैं मैंने mid point, mid point theorem कह रहा हूं, सॉरी यार, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम BPT का कन्वर्स समझाया ना, उसके लिए क्या करना पड़ेगा बॉस तुम्हें, तुम्हें AP और PB का रेशियो निकालना पड़ेगा, फिर तुम्हें AQ और QC का रेशियो निकालना पड़ेगा, और फिर चेक करना पड़ेगा क्या दोनों रेशियो सेम आ रहे हैं। चलो चेक करते हैं बॉस, AP अपॉन PB, ठीक है सर। बच्चा AP और PB तो इक्वल है बॉस, है ना, इक्वल है। तो अगर ये इक्वल है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं बॉस, हम इसको लिख सकते हैं AP अपॉन AP। सर दोनों इक्वल है तो किसी एक की जगह आप दूसरा लिख सकते हो। एपी की जगह चलो एपी ही लिखा रहने देते हैं, एपी की जगह अपन पीबी या पीबी की जगह एपी, जैसे ऊपर चेंज कर दो। लो भैया कंफ्यूज ना हो इसीलिए आपको ऊपर चेंज कर देते हैं। सर एपी की जगह हम क्या लिख सकते हैं सर, एपी की जगह हम पीबी लिख सकते हैं, पीबी। और बच्चा पीबी के नीचे जो पीबी है वो पीबी ही रहने दो, ये पीबी तो ये पीबी। सर इससे ये कट गया, हमारे पास ये आया वन, वन या वन रेशियो वन, आपकी इच्छा है, जो आपको पुकारना हो आप वो पुकारिए। ठीक है सर, वन हो गया। अब सर अपन A Q upon Q C check करते हैं सर। चलो सेकंड चीज बॉस, फर्स्ट चीज हमने देख ली, चेक कर ली, अब हम सेकंड चीज चेक करते हैं, सेकंड पार्ट का ratio A Q upon boss Q C. यार ए क्यू भी तो क्यू सी के बराबर है, मिड पॉइंट है सर क्यू, हाँ तो यार ए क्यू की जगह हम लिख सकते हैं क्यू सी।
upon Q C, Q C से क्यू सी कट गया सर, क्या आया, ये भी वन आया। अच्छा क्यों रिप्लेस किया हमने एपी की जगह पीबी क्यों रिप्लेस किया, तो रीजन लिखना बच्चों, P is the mid point of AB, बस इतना रीजन लिखना यहां। और इसके आगे क्या रीजन लिखोगे, Q is the mid point of AC, ठीक है, जो ऑलरेडी अपन लिख चुके हैं, कोई समस्या नहीं है, अगर ना भी लिखो तो भी चल जाएगा। बच्चों एपी अपॉन, देयरफॉर आप क्या लिखोगे, देयरफॉर एपी अपॉन पीबी, ये भी वन आया, और sir A Q upon Q C ये भी वन आया सर, तो दोनों इक्वल हैं। हाँ यार सही बात है बच्चों, ये दोनों तो इक्वल आए, दोनों वन के वन के बराबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ, बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का converse, by converse of BPT, पूरा लिखना पड़ेगा boss, by converse of BPT basic proportionality theorem, basic proportionality theorem का उल्टा converse, we can say that, we can say that this line PQ is parallel to this line BC. PQ जो मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर रही है वो पैरेलल होगी बीसी के, third side of the triangle BC के, ठीक है बॉस, हैंड्स प्रूव्ड, यही हमें प्रूव करना था। जल्दी से कॉपी कर लो यार, बढ़िया सुंदर राइटिंग में कॉपी करो, अच्छे से लिखो, साफ सुथरा, सो that आपके मार्क्स कहीं खो नहीं पाएंगे, है ना, कहीं नहीं खोएंगे यार, बेसिक सी बात है, कभी भी कहीं भी नहीं खोएंगे वो। Moving on to question number two sir, next question number two पे चलते हैं सर। इसको क्लीन करिए, क्लियर करिए। क्वेश्चन टू ये है बॉस, बढ़िया क्वेश्चन, बहुत बढ़िया, शानदार। मैंने क्या बोला बच्चा, जब भी पैरेलल प्रूफ करने को आ जाए ना triangles चैप्टर में, समझ जाना कन्वर्स ऑफ बीपीटी की बात होनी तय है, लगभग तय है, यूज होगा ही होगा, ठीक है सर। अब बच्चों हम शुरू करते हैं इस क्वेश्चन का कार्यक्रम। सर हमें any point X on side DEF, ठीक है, on side DEF, inside DEF, sorry यार, कोई पॉइंट एक्स है इनसाइड डीईएफ, ये है, ठीक है sir, is join to its vertices, इसको डी से ज्वाइन, ई से ज्वाइन, एफ से ज्वाइन कर दिया गया, ओके बहुत बढ़िया। From a point P on dx, PQ is drawn parallel to DE, boss PQ is drawn parallel to DE। ये बच्चों जो दो लाइन पैरेलल दी होती हैं तब बीपीटी लगता, जब पैरेलल प्रूफ कराना हो तब कन्वर्स ऑफ बीपीटी लगता। मेरी बात सुन लो, यहां प्रूफ कराना है लास्ट में पैरेलल, कन्वर्स तो लगेगा लेकिन आखिरी में लगेगा, लास्ट में लगेगा। अभी फिलहाल ये दोनों लाइंस पैरेलल दी हैं तो इसका मतलब बीपीटी लगेगा। आप किस ट्रायंगल में बीपीटी लगेगा, जिस ट्रायंगल में ये दोनों लाइंस आ रही हो, तो इस ट्रायंगल को कर दो बेटा डार्क डार्क हाईलाइट। लीजिए सर, ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल एक्स ई डी। बात समझ में आई क्या?
बात समझ में आई बॉस? अपन क्या लिखेंगे सबसे पहले? In triangle X E D, in triangle X E D, X E D, ठीक है बॉस। अलग से बना के यहां बताता हूं, फिर मैं इरेज कर दूंगा बच्चा। ये है अपना एक्स ई डी। अब ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है, गौर से देखना, ये दोनों मिला दिए और ये पैरेलल दिया यार, ये पैरेलल दिया है, ये पैरेलल दिया है boss, P Q parallel D E, ये पी क्यू है, गौर से सुन लो बॉस, पी क्यू है पैरेलल डी ई। जब पैरेलल दिया होता है हमें क्या गिवन है सर? हमें गिवन है, हमें गिवन है पी क्यू पैरेलल डी ई। क्या गिवन है? लिखेंगे अपन, पूरा प्रॉपर लिखेंगे, पी क्यू पैरेलल डी ई, ठीक है बॉस। जब पैरेलल दिया हो तब बीपीटी लगता है बेटा, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम लगता है, तो अपन क्या लिखेंगे? By BPT, by basic proportionality theorem, ठीक है। बीपीटी एक्टिवेट हो जाएगा, बीपीटी जिंदा हो जाएगा, अलाइव हो जाएगा, ठीक है सर। अब क्या बीपीटी लगेगा तो सर बताएगा क्या? देखो क्या बताता है, पैरेलल पैरेलल के साइड में पैरेलल, पैरेलल के साइड में एक point X, parallel parallel X, तो एक्स से शुरू होगा बच्चों, एक्स से ये जो पार्ट दो हिस्सों में डिवाइड हो गया इस पी की वजह से, एक्सपी और पीडी, तो बच्चों ये इक्वल होगा इनका ratio XP upon PD. Sir ये इक्वल होगा, ये रेशियो किसके इक्वल होगा? बीपीटी कहता है कि ये रेशियो इक्वल होगा दूसरी साइड जो डिवाइड हो रही क्यू की वजह से, X Q upon Q E, X Q upon Q E. और सर जैसे ये लिखा इसको इक्वेशन नंबर वन अपन ने मार्क कर लिया, ठीक है बॉस, कोई समस्या तो नहीं? नहीं सर, इसको मैं इरेज कर रहा हूं अब, ठीक है सर, इसको इरेज कर दीजिए और यहां भी ट्राइंगल को अपन हाईलाइट नहीं करते हैं, हटा देते हैं, ठीक है सर। अब क्या करें सर, अब हम बच्चा देखेंगे अपना दूसरा, आगे देखेंगे, ठीक है। And, and Q R, Q R is drawn parallel to E F, Q R E F के पैरेलल बनाया गया, ठीक है सर, पैरेलल दिया है ना सर, तो किन ट्रायंगल में आ रहा है ये दोनों पैरेलल? सर इस ट्रायंगल में आ रहा एक्स, एक्स ई एफ, तो बॉस एक्स ई एफ बनाइए, बॉस एक्स ई एफ बना देते हैं। लो भाई ये हो गया एक्स ई एफ, इसको इरेज कर दूंगा, टेंशन ना लो, एक्स ई F. Sir parallel दिया, क्या पैरेलल दिया सर? क्यू आर, ये क्यू आर है sir, this is Q and this is R. Sir जब पैरेलल दिया हो तो एक्टिव हो जाती है बीपीटी, है ना। तो सर पैरेलल पैरेलल के ऊपर, पैरेलल पैरेलल के ऊपर एक पॉइंट, और जो पॉइंट आया उससे हम शुरू करेंगे X Q upon Q E, जो दो पार्ट्स हो गए एक्स ई के, दो पार्ट्स हो गए एक्स क्यू और क्यू ई, इनका ratio will be equal to sir X R upon R F. ये इक्वल आएगा बीपीटी से, है ना। बीपीटी सेज कि जब भी पैरेलल लाइन बने ट्रायंगल के अंदर तो भैया जो दो लाइंस, जो दो साइड्स डिवाइड होती है ना दो पॉइंट्स की वजह से, ये देखो स्प्लिट हो गई बच्चा एक्स क्यू और क्यू ई में, है ना। तो X Q upon Q E ये स्प्लिट हो गई बच्चों क्यू एक्स आर और आर एफ में, तो X R upon R F ये इक्वल हो जाएंगे। तो सर जल्दी से लिखते हैं अपन, इन ट्राइंगल, इन ट्राइंगल पूरा नाम है X E F, X E F. क्या गिवन है बॉस अपन को? पैरेलल लाइन गिवन है, ऊपर वाले जैसे ही काम कर रहा है अपन, है ना। क्या गिवन है बॉस अपन को? पैरेलल लाइन गिवन है, Q R is parallel to E F, Q R is parallel to E F, ठीक है सर, ये पैरेलल है। और जैसे ही पैरेलल दिखे अपन को, वो भी ट्राइंगल के अंदर कोई लाइन है जो पैरेलल है बच्चों, अपन बीपीटी हाल क्या लगा देंगे। तो अपन क्या लिखेंगे, by BPT, by B that is basic, P यानी प्रोपोर्शनैलिटी, टी यानी theorem. Sir by BPT arrow, ठीक है, क्या बीपीटी कहती है? This upon this is equal to this upon this, यानी sir X Q upon Q E, X Q upon Q E, X Q upon Q E is equal to boss X R upon R F, X R upon R F. अब मेरी बात सुनना, इन दोनों को जरा मैच करो। मेरा X Q upon Q E R H S में लिखा, यहां X Q upon Q E L H S में लिखा, उसको उधर और उसको उधर लिख दो, पलट दो, अपनी कंडीशन के अनुसार काम किया करो। तो अपन क्या करेंगे, अपन इसको इरेज करेंगे, ठीक है। अपन अपनी कंडीशन, हमारी जो कंडीशन है हम उसके हिसाब से लिखेंगे यार, है ना। तो अपन एक काम करते हैं बॉस, इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं, इसको उल्टा करके लिख देंगे, X R upon R F को पहले लिख देंगे, X R upon R F को पहले लिख देंगे, ठीक है बॉस, कोई समस्या नहीं। Equal to X E upon Q E, equal to X E upon Q E, क्योंकि यार पता क्या है, अपन को मैच करनी है इक्वेशंस, और ये बनाएगी अपनी इक्वेशन नंबर सेकंड द्वितीय, ठीक है बॉस। इसको इरेज करते हैं अब अपन, ठीक है।
अब सर हमें प्रूफ क्या करना है, जल्दी से देखते हैं सर। हमें प्रूफ करना है P R is parallel to D F. मेरे प्यारे बच्चे, पी आर और डी एफ आ किस ट्रायंगल में रहे हैं? पी आर और डी एफ आ किस ट्रायंगल में रहे हैं? तो जल्दी से देख, पी आर इस ट्रायंगल में आ रहा है, डी एफ भी इस ट्रायंगल में आ रहा है, इसका नाम है एक्स एफ डी। ये ट्रायंगल है सर, एक्स एफ डी इसमें आ रहा है। तो एक्स एफ डी अपन बनाते हैं सर अलग से यहां, ठीक है सर, एक्स एफ डी बनाते हैं अलग से यहां। सर ये है एक्स एफ डी, इरेज कर दूंगा, टेंशन नहीं सर, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। यहां साइड में बना लेते हैं बॉस, नहीं उधर ही सही था यार, साइड में कैलकुलेशन कर लेंगे। सर ये है एक्स, है ना, नहीं एक्स नहीं है यार, ये, ये बीच में एक्स है, ये एफ है और ये डी है, ठीक है बॉस। बीच में ये जो लाइन बनी ये पैरेलल प्रूव करानी है, मेरी बात सुनना यार, बहुत आसान हो गया क्वेश्चन। आर पी लिख दें, आर पी, बच्चा लिटरली बहुत आसान हो गया यार। कैसे आसान हो गया देखो सुनो, पैरेलल कराने के लिए बीपीटी का कन्वर्स इस्तेमाल होता है, पहले बता चुका मैं तुम्हें, ठीक है। और बीपीटी का कन्वर्स कब काम आता है सर? अब देखना इस ट्रायंगल को अपन थोड़ा घुमा लेते हैं यार, कितना आसान बन जाएगा, देखना तुम्हारे लिए समझना कितना आसान बन जाएगा। देखो जैसे ये है, इसको अपन ने थोड़ा सा ऐसे घुमाया, अब ये बन गया, ये ट्रायंगल ये बन गया बॉस। घुमा लिया अपन ने इसको, टिल्ट कर लिया। अब टिल्ट कर लिया तो इनके एक्स वाई थोड़े से आड़े टेढ़े हो गए, तो उनको सही करके लिख देते हैं। एक्स सर ये एक्स है, ये आर और ये पी, सर अच्छे से लिख दो इसको। तो सर ये हो गया अपना आर और ये हो गया सर अपना पी, ठीक है, ये हो गया पी, ये हो गया सर आर, ठीक है, ये एफ और ये डी, ठीक है सर। यहां लिखते हैं एफ और सर यहां लिखते हैं डी। सिर्फ देखने का नजरिया बदलना था इसलिए उसको टिल्ट कर दिया, घुमा दिया मैंने। तो बॉस बीपीटी का कन्वर्स कब काम करता है? बीपीटी का कन्वर्स काम करता है जब रेशियोज इक्वल आ जाए अपने पास, या रेशियोज इक्वल हो, तब पैरेलल रिजल्ट बन जाता है कि भैया ये लाइन इसके पैरेलल है। तो बच्चों अपन इस इन दोनों इक्वेशन से गौर से सुनना जरा, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को जरा अच्छे से लिखेंगे अपन और देखेंगे उससे हम क्या निकाल सकते हैं। इक्वेशन वन है sir X P upon P D, ठीक है, is equal to X E upon Q E, X Q upon Q E, X Q upon Q E, ठीक है, ठीक है बॉस। अब हम इक्वेशन टू को लिखते हैं सर, ठीक है, इक्वेशन टू को लिखते हैं थोड़ा सा नीचे। सर इक्वेशन टू ये है, ये, ये, ये वाली, ये वाली, X R upon R F, X R upon R F, R F is equal to X Q upon Q E. अब जैसे ही देखा हमने ये आर एच एस, इसका आर एच एस और इसका आर एच एस तो सर सेम सेम आ रहा है, इसका मतलब ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अपन लिखेंगे by equation one and two, by equation number one and equation number boss two, we can say that this LHS and this LHS will be equal, क्योंकि इन दोनों के RHS RHS same आ गए। तो सर अपन लिखेंगे XP upon PD is coming equal to XR upon RF, XR upon RF. Sir इस पूरे रेशियो को यहां लागू करो जरा, इस पूरे रेशियो को यहां लागू करो, XP upon PD, ठीक है sir, is equal to coming equal XR upon RF, XR upon RF. Sir जब इनका रेशियो, इन दो टुकड़ों का रेशियो और इन दो टुकड़ों का रेशियो इक्वल आ रहा तो हम कह सकते हैं RP is parallel to FD by converse. खत्म हो गया बेटा। तो इसको ऊपर उठाते हैं, XP upon PD is equal to XR upon RF. बस लिखो बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी, खत्म, game over. By converse of BPT, by converse of BPT, we can say that boss, we can say that ये आरपी जो बन रही वो पैरेलल होगी एफडी के। RP is parallel to FD. Sir यही हमको प्रूव करना था, ठीक है। आरपी या PR is equal to DF, तो भाई जैसे उन्होंने लिखा वैसे ही इसको लिखते हैं क्योंकि उनकी भाषा जरूरी है लिखना। आरपी पीआर लिखेंगे, एफडी को डीएफ लिखेंगे सर। तो ये है हमारा मेन आंसर, हैंस प्रूफ्ड, ठीक है। चलो बॉस जल्दी से कॉपी कर लो, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम्हें मजा आया होगा और समझ में भी आया होगा। मजा आया ना आया भाई, समझ में आना जरूरी है, है ना। चलो moving on to next question number sir ji three, जल्दी से इसको इरेज कर दीजिए सर। क्वेश्चन नंबर थ्री ये रहा। ओके, क्या क्या इक्वल है यार इसमें, ठीक है, इक्वल कराते हैं, मतलब इक्वल मार्क करते हैं, जो जो चीजें इक्वल दी हैं मार्क कर देते हैं। ट्राइंगल एबीसी है, D and E are the points on side AB and AC, ठीक है सर, एबी और एसी पर पॉइंट्स एबी पर है, डी एसी पर है, ई, ठीक है sir. BD equal CE, ओह BD equal CE, boss ये बीडी और ये सीई इक्वल दी, इन दोनों को कुछ लेट कर लो यार। ये जो बीडी दिया है बॉस, ये जो बीडी दिया है, this is, let us say this is x, ठीक है, और ईसी बराबर दिए तो ये भी एक्स हो जाएगा बॉस, ये भी एक्स हो जाएगा। हाँ यार सर सही बात कर रहे हो सर, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, ये भी एक्स हो जाएगा। इज इट? बिल्कुल सही बात है ना, एक्स लिख दो सर, ठीक है। Angle B equal angle C, sir ये angle B equal angle C दिया है। ओहो बच्चों एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर आपके पास कोई एक ट्रायंगल है और उसके ये दो एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है, तो थ्योरम क्या कहता है? थ्योरम कहता है सर अगर ये दोनों इक्वल है तो इनके सामने ये वाली साइड और इनके अपोजिट सामने ये वाली साइड भी इक्वल होंगी, ये दोनों भी इक्वल होंगी, होंगी ना? यस सर, बस वही तो अपन को यहां करना है बॉस। यहां हमें सबसे पहले दिया हुआ है सर गिवन, क्या गिवन है बॉस? हमें सबसे पहले जो चीज गिवन है बॉस वो है angle B equal angle C, angle B equal angle C लिख लेते हैं सबसे पहले, ठीक है सर। और बच्चों फिर अपन लिखेंगे थ्योरम, फिर अपन लिखेंगे प्यार भरा थ्योरम, प्यार से लिखेंगे सर क्या थ्योरम, हेडिंग डाली सर अपन ने इसको बढ़िया जिगजैग किया, और थ्योरम अब क्या लिख रहे हैं? थ्योरम लिख रहे हैं sir sides opposite to equal angles are also equal. तो अपन क्या लिखेंगे sir? Sides opposite to equal angles, sides opposite to equal angles are also equal in a triangle, लिख लेना आर ऑल्सो इक्वल। एक ट्रायंगल की बात हो रही है बॉस ये, ठीक है सर। तो एंगल बी के सामने, एंगल बी के सामने कौन है? ये पूरी साइड, ये पूरी साइड एसी है सर, तो एसी इक्वल ए बी आ जाएगा। ए बी कैसे आया सर? अरे एंगल बी के सामने ये पूरी साइड है, एंगल सी के सामने ये पूरी साइड ए बी है, ठीक है सर, ओके। अच्छा अगर ये दोनों इक्वल आए तो इन दोनों को अपन लेट कर लेते हैं सर, ये वाई यूनिट्स हैं या वाई सेंटीमीटर है या सिंपली वाई को डिनोट कर रहे हैं, ठीक है बॉस। बात समझ में आई क्या? ये दोनों वाई को डिनोट कर रहे हैं, दिख रहा है ना? एक बार मैं बोर्ड में देख लूं यार, दिख रहा है क्या? हाँ सर दिख रहा है, ये दोनों वाई को डिनोट कर रहे हैं। अब बॉस कहानी समझना, इनको अपन ने करा इरेज, और ज्यादा इरेज हो गया यार। देखो अपन ने ये डीई लाइन बना दी, ये डी और ये ई लाइन बना दी कि sir this is D, this is E, this is A और नीचे सर बी सी है, ठीक है। अब बच्चों एक बात बताओ, सोच समझ के बताना बॉस, ये जो डीबी है ये ईसी के इक्वल था, मैंने इन दोनों को एक्स एक्स ले लिया, x centimetre x centimetre, x units x units या सिंपली एक्स एक्स। सर ये दोनों पूरी इक्वल थी, ये दोनों पूरी वाई थी। बच्चों गौर से सुनना, ये पूरी वाई है तो एडी क्या होगा? अगर ये पूरी वाई है तो एडी होगा सर, एडी, एडी इसकी बात कर रहा हूं, पूरी वाई माइनस एक्स, सर ये होगा वाई माइनस एक्स। सर ये एई क्या होगा? ये पूरी सर वाई है, देखो एसी, एसी भी वाई है, पूरी वाई है, तो सर ये पूरी वाई है तो इसको इसमें से एक्स हटा दो, एई आ जाएगा, तो वाई माइनस एक्स ये भी हो गया सर। बात समझ में आ गई क्या? लिखना पड़ेगा बॉस। एडी कैसे आएगा यार? सर एडी आएगा एबी में से डीबी माइनस करके, ठीक है। तो सर एडी क्या आया? एडी आया sir A B Y minus D B X, तो वाई माइनस एक्स आ गया सर, ठीक है सर, ठीक है, कोई समस्या नहीं है सर, ठीक है सर। एडी आ गया, अब एई निकालो, एई कैसे निकलेगा बॉस? एई पूरी एसी में से माइनस कर दो ईसी। सर एसी पूरा वाई था, है ना, पूरा वाई था सर, ये वाई है, माइनस ईसी, ईसी इक्वल था डीबी के, तो ये एक्स था, तो ये भी एक्स है सर, एक्स ये इक्वल दिया था सर अपन को, ठीक है, ठीक है, ओके सर। सर अब हमसे कहा जा रहा है show that DE is parallel to BC. जब पैरेलल प्रूव करने को आ जाए तो बॉस हम इस्तेमाल करते हैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी का, और उसके लिए हमें एडी रेशियो डीबी देखना पड़ेगा क्या आ रहा है, एई रेशियो ईसी देखना पड़ेगा क्या आ रहा है, इसका और इसका रेशियो, इसका और इसका रेशियो देखना पड़ेगा सेम आ रहा है कि नहीं। अगर सेम आ जाएगा तो यस दे आर पैरेलल, फिर पैरेलल हो जाएंगी, खत्म। तो चलो रेशियो चेक करते हैं सर। ए बी दो पार्ट्स में स्प्लिट हो गई, एडी और डीबी, उन्हीं का अपन रेशियो निकालते हैं सर, एडी अपॉन डीबी। चलो सर क्या आ रहा है सर, एडी है y minus x, y minus x upon sir DB है x, sir y minus x upon x आ रहा है, ये आ रहा है सर, ठीक है, हाँ सर ये आ रहा है सर, गौर से देखो बेटा, y minus x upon x आ रहा है, ठीक है सर, ठीक है। अब देखते हैं AE upon EC, AE upon EC, sir ये क्या रहा, EE, AE, AE कितना आया, y minus x, sir y minus x लिखिए, Upon EC, sir EC कितना आया? एक्स, तो सर इसको एक्स लिख लीजिए। सर ये भी y minus x upon x आया, दोनों सर सेम आ रहे हैं, मैच कर गए। देखो ये आ रहा सर y माइनस एक्स, नीचे इसमें भी y minus x upon x upon x, sir दोनों इक्वल आ गए। तो हम क्या बोलेंगे, therefore AD upon DB, AD upon DB is coming equal, ये इक्वल आ रहा है सर किसके, इसके AE अपॉन EC के, क्योंकि सर ये दोनों ही बराबर चीज को डिनोट कर रहे हैं। और जब दिस अपॉन दिस इक्वल आ जाए दिस अपॉन दिस के, तो मेरे प्यारे बच्चे ये लाइन जो बनती है ना बी डी डी ई, जिसकी वजह से डी बना, इन दोनों का हिस्सा हुआ, ई बना, इसके हिस्से हुए, ये डीई पैरेलल हो जाती है बीसी के। बट हमें लिखना पड़ेगा by converse of BPT, by converse of BPT, of basic proportionality theorem. क्या बोलेंगे sir, DE is parallel to, DE is parallel to BC. ठीक है बॉस, समस्या समाप्त। सर ये भी हमारा कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन फोर भी है और फाइव भी है बॉस। ठीक है, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो यार, बढ़िया क्वेश्चंस हैं, मजा आ रहा है करने में, राइट। <clears throat> चलो मूविंग अहेड सर, जल्दी से इसको क्लीन कर देते हैं और आगे चलते हैं सर। चलो this is question number four. ओ भाई अच्छा यार ये क्वेश्चन भी पैरेलल प्रूफ करना है, बीपीटी का कन्वर्स काम आएगा बेटा, बीपीटी का कन्वर्स काम आएगा बॉस। ठीक है सर, कैसे करेंगे? अरे आराम से करेंगे। दो पैरेलल पैरेलल के सेट दिए हैं, ये डीई पैरेलल AQ जिस ट्रायंगल में दिया है, पहले वो ट्रायंगल गौर से देखो। डीई, डीई कहां है सर? डीई ये है, पैरेलल AQ, AQ सर ये है, है ना, डीई पैरेलल AQ। बस ये ट्रायंगल, अब इस ट्रायंगल को देखो, बस बस इस ट्रायंगल को, ठीक है। तो सर इस ट्रायंगल को अलग बना लेते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बना लो यार, सही बात है। तो सर इस ट्रायंगल को अपन अलग बना लेते हैं और ये ट्रायंगल बन गया कुछ ऐसा, ठीक है। ये हो गया सर पी, ये हो गया सर डी, और ये हो गया A, this is E and this is Q. ठीक है सर। सर पैरेलल दिया है बॉस, ये पैरेलल इसके दिया है, जब पैरेलल दिया रहता है तो बीपीटी लगता, कन्वर्स नहीं लगता। ठीक है सर, इसको इरेज कर लो सर। जल्दी से लिखना शुरू करेंगे क्या, गिवन इन ट्रायंगल, पूरा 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 इन ट्रायंगल, सर यहीं लिख लेते हैं, फिर उसको कट करके ऊपर चिपका देंगे। In triangle, in triangle P Q A, P Q A, ED is parallel to QA, ED is parallel to QA given, ये गिवन है। देयरफॉर जैसे ही पैरेलल मिलती है अपन बीपीटी लगा देते, by BPT, by basic proportionality theorem, हाल के हाल बीपीटी लग जाएगा। क्या आ जाएगा बीपीटी में? रेशियोज आते हैं रिजल्ट के तौर पे, रिजल्ट के फॉर्म पे। Sir PE upon EQ will be equal to PD upon DA, है ना। पैरेलल के ऊपर पैरेलल के ऊपर साइड, सॉरी पैरेलल के ऊपर पैरेलल, पैरेलल के ऊपर पॉइंट पी से शुरू होगा, PE upon EQ। PE इधर लिखते हैं नीचे क्योंकि इक्वेशन बनानी पड़ेगी। PE upon EQ is coming equal to PD upon DA, PD upon DA, और इसको अपन ले लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, डन। इसको करो इरेज, उड़ा दो बॉस इसको, हटो यहां से, हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ। ठीक है सर, अब हम आते हैं दूसरे गिवन। ये गिवन है अपन को दूसरा, डीएफ पैरेलल एआर, ये गिवन है बेटा। डीएफ देखो सर, डीएफ ये हो गया और एआर ये हो गया, तो सर हम अब ये वाले ट्रायंगल पे फोकस करेंगे जिसमें ये दोनों साइड्स आ रहे हैं। ठीक है, पी ए आर बनाएंगे सर अब अपन, ठीक है सर, पी ए आर बनाएंगे सर, यहां बना लेते हैं सर, ये बना अपना पी ए आर, और सर कुछ इस प्रकार से ये लाइन इसके पैरेलल दी गई है, ये इसके पैरेलल दी गई है बॉस। ठीक है सर, डीएफ और सर ये हो गया ए आर, ये पैरेलल दी गई है, और ऊपर पी दिया है सर तो पी लिख लेते हैं। ये जब ये पैरेलल दिया है बच्चों तो तुम्हें पता है अब क्या लिखना पड़ेगा, है ना। तो अब लिखेंगे in triangle P A R, P A R, in triangle P A R, in triangle P A R comma parallel दिया है sir, D F is parallel to A R given. Given क्या है बॉस? गिवन है sir D F parallel, D F parallel A R, sir ये गिवन है। और जैसे ही पैरेलल गिवन होता है हमारा दिमाग में बीपीटी चलने लगता है, by BPT, by basic proportionality theorem, sir BPT active हो गया। ठीक है बॉस, बीपीटी एक्टिव हो गया। ठीक है, तो क्या करता है BPT sir? This upon this equal this upon this, यही तो देता है। पैरेलल के ऊपर, पैरेलल के ऊपर पॉइंट पी है बॉस, तो पी से शुरू करेंगे अपन। ठीक है, क्या करेंगे सर? अपन करेंगे PE, sorry PF equal F R is equal to PD upon D A. ठीक है, चाहे PD upon D is equal to PF upon F R लिख लो, या PF upon F R is equal to PD upon D A लिख लो, लेकिन कुछ इससे मिलता जुलता हो। ठीक है, तो अपन पीएफ अपॉन एफ आर लिखेंगे, PF upon F R is equal to sir P D upon D A, P D upon D A. क्यों लिखा सर? क्योंकि पीडी अपॉन डी ए इधर भी है, पीडी अपॉन डी ए इधर भी है, आरएचएस में मैच करा दिया। इक्वेशन नंबर टू बना दो बॉस इसको। चलो डन, यस सर, इरेज करो सर इसको, ठीक है, हटा दिया। अब हमें फोकस करना है कि प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ करना है ई एफ पैरेलल क्यू आर। तो बॉस ई एफ और क्यू आर देखो जरा किस ट्रायंगल में आ रहा। सर इसको पहले इरेज करो, नहीं पूरा नहीं उड़ाना है, दिक्कत हो जाएगी। चलो सर इसको इरेज करते हैं, ठीक है। ई एफ देखो किसमें आ रहा है सर, ई एफ ये आ रहा है इसमें और क्यू आर आ रहा है इसमें। सर ये किस ट्रायंगल में आ रहा है? इस ट्रायंगल में आ रहा है बच्चों। सिर्फ ये जो रेड रेड लाइन बनाई ना, इसको बनाते हैं अलग से, सिर्फ इसको बनाएँगे अलग से, ठीक है सर। ये जो रेड कलर की लाइन आई है सिर्फ इसको बनाएँगे सर अलग से। ये बना लिया सर, पी ई एफ ये है सर पी, ये है सर ई और ये है सर एफ, ये है सर क्यू और ये है सर आर। अब पैरेलल दिया नहीं है, पैरेलल प्रूफ करना है, और जब पैरेलल प्रूफ करना होता तो कन्वर्स लगता, कन्वर्स लगता तो हमें क्या ढूंढना पड़ेगा, हमें ढूंढना पड़ेगा sir PE upon EQ coming equal to PF upon FR, ये ढूंढना पड़ेगा, तब जाके कन्वर्स ऑफ बीपीटी लगेगा और ये इसके पैरेलल घोषित कर दी जाएगी, राइट। तो चलो सर अभी अपन सबसे पहले देखते हैं कि सर हम इन दोनों इक्वेशन से निकाल क्या सकते हैं। तो भैया इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू से हम क्या निकाल सकते हैं। इक्वेशन नंबर वन है sir PE upon EQ equal PD upon DA, PD upon DA. Equation number two से क्या लिख सकते हैं सर? इक्वेशन नंबर टू लिखो जल्दी से sir, PF upon FR, PF upon FR is equal to PD upon DA is equal to PD upon DA. Sir अपन ने देखा कि इसका RHS PD upon DA, इसका भी RHS PD upon DA, दोनों सेम आ रहे हैं सर, इसका आरएचएस तो सर इसका एलएचएस और इसका एलएचएस भी इक्वल हो जाएगा, right. By equation one and two, by equation one and two boss, this part will become equal to this part, that is PE upon EQ, PE upon EQ will be equal to boss PF upon FR, PF upon FR. Sir ये आया। अब जब ये आया तो यार इसको उठा के जरा इसमें अप्लाई करते हैं, इसको उठा के बॉस इस ट्रायंगल में अप्लाई करो जरा, PE upon EQ, sir PE upon EQ is coming equal to PF upon FR. अरे भाई यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था। तो अपन क्या लिखेंगे, therefore देयरफॉर अभी नहीं लगेगा, इसको उठा के इधर लाते हैं जरा। PE upon EQ is equal to PF upon FR. इसके ऊपर ये जरूर लिख देना ट्राइंगल का नाम, in triangle PQR, in triangle PQR। लो, जब PQR में ये चीज अप्लाई कर रहे हैं हम तो हमें समझ में आ गया यार बीपीटी का कन्वर्स लग गया है ना, ये अपने पास आ गया। तो अपन क्या कहेंगे, by converse of BPT, question खत्म हो गया boss. By converse of BPT, that is basic proportionality theorem sir, क्या कह सकते हैं, we can claim, we can say EF, जिसकी वजह से पीई और EQ बना, जिसकी वजह से पीएफ और एफआर बना, ये line PEF will be parallel to QR, EF is parallel to QR। लो भैया हो गया, हेंस प्रूव्ड, यही हमें प्रूफ करना था। देखो क्या ऐसे ही लिखा है, EF equal QR, बिल्कुल सही है, हेंस प्रूव्ड जरूर लिख देना, मेरा और आपका सबका फेवरेट दो वर्ड हेंस प्रूव्ड, जब आता है ना तो दिल से खुशी मिलती है यार, है ना। जल्दी से इसको कॉपी कर लो, लास्ट क्वेश्चन 5 की तरफ चलेंगे फिर। <clears throat> चलिए let us move on to question number 5 sir. जल्दी से इसको इरेज करते हैं और प्रश्न नंबर 5 की तरफ चलते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर 5 बॉस, ठीक है। चलिए सर, क्या है sir, ABCD is a trapezium. ओहो ट्रेपेजियम, अच्छा ट्रेपेजियम की एक तुम्हें शॉर्ट क्वालिटी बताता हूं, फिर अपन इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। गौर से सुनना, गौर से सुनना बेटा, तुम्हें एक बढ़िया सी चीज बताता हूं, गौर से सुनना। क्या होता है कि ट्रेपेजियम ऐसा कुछ दिखेगा आपको, ठीक है। मैंने सोचा था कि मैं जब ये क्वेश्चन तुम्हें करवाऊंगा तो तुम लोग को ये चीज बताऊंगा। सर जैसे इसका नाम, अभी इसका एबीसीडी है छोड़ो, अपन इसका नाम सर रख देते हैं P Q R S, P Q R S. एक, एक चीज बता रहा हूं, अभी क्वेश्चन पे अप्लाई मत करना, अभी एक अलग चीज बता रहा हूं, P Q R S. Sir यहां पर ट्रेपेजियम में आपको पता है कि सिर्फ this side is parallel to this side, सिर्फ एक अपोजिट साइड का पेयर पैरेलल होता है, हाँ होता है। अब जब भी ट्रेपेजियम बना के दे तो तुम्हें एक शॉर्टकट अपनाना है, गौर से सुनना बॉस, गौर से सुनना। अगर, अगर ट्रेपेजियम में तुम्हें डायगोनल्स बनानी हो, दो चीजें बता रहा हूं, गौर से सुनना। पी आर को जोड़ दो बॉस, अरे अच्छे से जुड़ जा भाई, ठीक है, और सर एस क्यू को जोड़ दो। अब मान के चलो पी आर और एस क्यू बॉस यहां पर टकरा रही हैं और इसका नाम है ओ, ठीक है। बस अब समझो तुम, डायगोनल्स के जो टुकड़े होते हैं ना उनके रेशियोज इक्वल हो जाते हैं, उनके रेशियोज। जैसे मैं कहूं sir PO upon O R, PO upon O R, P R के हो गए रेशियो, पी आर, पी आर का दो टुकड़े हो गए पीओ और ओ आर, क्यू एस के दो टुकड़े हो गए Q O upon O S equal होगा।
Q O upon O S बच्चों ये इक्वल होगा। बात समझ में आई? एक रिजल्ट तो ये हो गया, एक रिजल्ट तो सर ये हो गया। बात समझ में आ गई? यस और नो? ठीक है बॉस, यस और नो आ गई सर समझ में। एक चीज और लो यार, ये समझ में आ, लिख लेना कि बाईस, बाइसेक्ट कह रहा हूं, सॉरी यार, ट्रेपेजियम के जो डायगोनल्स होते हैं वो बराबर बराबर रेशियो में टूट जाते हैं, उनके रेशियोज इक्वल होते हैं। मतलब इस पूरे डायगोनल का रेशियो क्या बनेगा बच्चा, पीओ अपॉन OR। इसका रेशियो क्या बनेगा बच्चा, QO अपॉन OS, बराबर होंगे बच्चों। अच्छा सर ये चीज हो गई, अब एक चीज और सुनो बॉस, एक चीज और सुनो, इसको हटाते हैं, ठीक है। एक चीज और सुनो, अगर PQ और SR के किसी के भी पैरेलल में एक लाइन बीच में से चली जाए, जो यहां अप्लाई करना है अपन को, अब ये लाइन चली गई, ठीक है, जैसे ये लाइन ये चली गई सर, अब मैंने कहा सर ये लाइन इसके पैरेलल है या ये लाइन इसके पैरेलल है, किसी एक के भी पैरेलल अगर हो गई, मान के चलो ये वाली लाइन इसके पैरेलल दे दी मैंने, मैंने कहा बॉस ये ए बी है, गौर से सुनना बॉस, ये ए बी है और this is parallel to S R, मैंने लिखा A B is parallel to S R. अरे भाई एस आर तो खुद पैरेलल किसके है, पी क्यू के, तो एस आर के पैरेलल पी क्यू लिख देना भाई, ये तुम खुद लिख देना। अब दिया ये था अपन को, लेकिन अपन ने इसको इसके साथ भी पैरेलल करा लिया, आराम से तीनों पैरेलल हो जाएंगी। बात समझ में आई? यस सर। तो अब जब भी ऐसी कंडीशन आए बच्चों, याद रखना, जब भी ऐसी कंडीशन आए कि कोई भी एक बीच में ट्रेपेजियम में लाइन आए, वो किसी एक के भी पैरेलल हो, इसके हो या इसके हो, वो दोनों से पैरेलल हो जाएगी। और एक चीज और, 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 जो दो साइड्स के दो दो टुकड़े हुए ना, जैसे इस साइड के दो टुकड़े हो गए पी ए और ए एस, इस साइड के दो टुकड़े हुए, दो पीसेस पी ए और ए एस, इस साइड के इस बी के चक्कर में दो पीसेस हो गए क्यू बी और B R. P A upon A S, Q B upon B R equal होगा बॉस, खत्म। तुम्हें अगर ये चीज याद रही तो तुम इस क्वेश्चन को ऐसे निपटा दोगे, नहीं तो तुम्हें फिर बहुत प्रूफ व्रूफ करना पड़ेगा और तब जाके खत्म होगा, ठीक है। तो चलो सर अपन निकालते हैं सारी चीज, अपन को एपी निकालना है, एपी, एडी निकालना है, एडी। तो यार सुनो, एडी कैसे निकलेगा, तुम पहले एपी निकाल लो और फिर जो एपी आए उसमें 18 ऐड कर देना, आंसर आ जाएगा, ठीक है बॉस। तो ये अपनाना है, क्योंकि सर यहां पर पीक्यू हमें पैरेलल दिया, किसके पैरेलल दिया बॉस, पीक्यू पैरेलल सीडी इसके पैरेलल दिया है, तो तुम्हें पता ही है इसके भी पैरेलल होगा, होगा कि नहीं होगा यार, ऑब्वियस सी बात है सर, होगा ही होगा, है ना, कोई समस्या नहीं है सर।
ठीक है, ठीक है, समझ में आई? बीच में जो लाइन बनाई ना वो प्रूव करने के लिए बनाई थी कि मैं चलो प्रूविंग कराऊंगा, पर एक शॉर्ट ट्रिक बता दी तो बीच की लाइन फिलहाल तुम्हारे कोई काम की नहीं है। तो तुम इधर क्या करोगे, तुम इधर पता क्या लिखोगे, तुम लिखोगे, तुम लिखोगे A B C D is a trapezium. पूरा लिखना तो पड़ेगा यार, भाग तो सकते नहीं है। इज अ ट्रेपेजियम, ठीक है सर, ये ट्रेपेजियम है, ठीक है, लिख लेना यूएम। अब जब ये ट्रेपेजियम है और सर अपन को A B parallel C D दिया भी गया है, इधर पढ़ ले बेटा, A B parallel D C, ठीक है सर, एक line P Q parallel C D ये भी दी है sir, P Q parallel C D या डी सी ये भी दी गई है, है ना, इसको डी सी लिख। अरे भाई ए बी डी सी के पैरेलल है, पी क्यू डी सी के पैरेलल है, अरे मेरे भाई इन दोनों से अपन को क्या पता चला कि sir A B P Q D C तीनों पैरेलल है सर, तो अपन क्या लिखेंगे boss, A B parallel, A B parallel, यहां स्पेस नहीं है, स्पेस बना लेते हैं अपन, कोई समस्या नहीं है, हाँ अभी ठीक है। क्या लिखेंगे बॉस अपन, यहां लिखेंगे सर कि इससे हमें पता चला A B parallel, A B parallel P Q parallel C D तीनों आपस में पैरेलल है। बस अगर ये कंडीशन हो जाए तो तुम अपना टाइम बचा लेना बॉस, और ये लिख देना बस ये कि सर जो पी की वजह से ए पी और पी डी दो पीसेस हुए, तो सर ए पी अपॉन पी डी ये जो दो पीसेस हुए इनका रेशियो सर इक्वल होगा काहे के, क्यू की वजह से यहां जो दो पीसेस हुए B Q upon Q C, B Q upon Q C. बस वैल्यूज रखते हैं और सॉल्व करते हैं बॉस, ठीक है। चलो एपी निकाल लेते हैं, पीडी 18 है बेटा, AP upon 18 is equal to B Q, B Q क्या है 35 और नीचे 15, 35 अपॉन 15 सर, 35 अपॉन 15, ठीक है सर। इसको जल्दी से इरेज करते हैं, ठीक है। इसकी भी प्रूविंग है कि सर ये आता कैसे, इसकी प्रूविंग है बेटा, कई बार एग्जाम्स में आ जाती है, तो वे प्रूविंग भी मैं तुम्हें सिखा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। चलो सर 18 वहां जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो AP is equal to 35 upon 15, 35 upon 15 into 18 sir, into 18 sir 3 से कट करेंगे, 3 5 जा और 3 6 जा, और सर 5 इसको 7 टाइम्स कट कर देगा, 5 7 जा 35, 7 6 जा 42, एपी आया सर 42।
सर एपी आ गया 42 सीएम सेंटीमीटर, है ना। <clears throat> Thirteen upon thirty five upon fifteen और ये एटीन एटीन उधर गया, थ्री सिक्स एटीन, थ्री फाइव सा फाइव सेवन सा सेवन सिक्स फोर्टी टू, बिल्कुल सही है। हमसे एडी पूछी गई थी बॉस, एडी पूछी गई है हमसे, तो AD is equal to AP plus PD, AP plus PD, है ना। ये जो पूरी एडी है ये एपी प्लस पीडी है। एपी हम निकाल चुके हैं बॉस 42 और पीडी 18 आई। बच्चों जल्दी से इसको ऐड कर दो, आंसर आया 60 सेंटीमीटर। कितना आया बॉस? 60 centimetre. This is our answer. जल्दी से कॉपी कर लो, क्वेश्चन 5 भी अपन ने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। जल्दी से कॉपी कर लो, जल्दी कॉपी कर लो बॉस। ओके, आई होप आप सभी ने ये कॉपी कर लिया है और बढ़िया तरीके से आप यार इसको समझ गए होगे, है ना। मुझे तो उम्मीद है यार कि समझ गए होगे। चलिए सर जी चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 5 को क्लीन एंड क्लियर करते हैं, ठीक है। अब सर मैं आपको एक चीज सिखा दूं, फिर मैं टाटा बाय बाय आपसे कर लूंगा। सर ये इंपॉर्टेंट था, ये इंपॉर्टेंट था, यस सर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। सर ये जो आपने, मैं सोच रहा हूं यार कि मैं सिखा दूं, काहे के लिए छोड़ूं यार, इसी वीडियो में सीख लो, है ना। सुनो गौर से सुनना सर, ये जो आपने, अच्छा काहे के लिए दोबारा बनाओ यार, अरे बनाना तो पड़ेगा, ठीक है सर। ये जो आपने बनाया था ये इसके पैरेलल था, ठीक है सर। ये, ये पी क्यू इसके पैरेलल दी और ये इसके पैरेलल है, तो तीनों आपस में पैरेलल हो गई सर। ये भी समझ में आ गया जो आपने समझाया, ठीक है सर। एक बात बताइए, ये कैसे आया था? A P upon P D is equal to B Q upon Q C, ये आया कैसे था सर? ये तो आपने बता दिया कि ट्रिपेजियम में, ट्रिपेजियम में अगर बीच में पैरेलल लाइन आ जाए किसी भी एक के, तो वो तीनों के पैरेलल, तीनों आपस में पैरेलल हो जाएंगी। और फिर बच्चों तुम ये लिख देना AP upon PD is equal to B Q upon Q C. आया कैसे सर ये? सर ये तो चलो आपने सॉल्व करना सिखा दिया कि ऐसे सॉल्व कर लेना, पर सर अगर यही प्रूफ करने को आ जाए, भैया proof that A B AP upon PD is equal to B Q upon Q C, तब क्या करेंगे सर? बढ़िया प्रश्न है यार, सर प्रश्न तो अच्छा है यार, कैसे प्रूव करेंगे यार, बहुत ही टफ, टिपिकल है क्या, बहुत टफ है? नहीं, अब सुनो, बहुत आसान है बच्चों, बहुत आसान है। तुम्हें एक डायगोनल बनानी पड़ेगी, जैसे इसमें बीडी बनी हुई है ना, अपन चलो बीडी से नहीं करते हैं, अपन एसी से कर लेते हैं, आराम से होगा यार, बहुत आराम से। जैसे इस फिगर में इन्होंने बीडी बना के दे दिया, चलो अपन मान के चलो बीडी भी नहीं दी अपन को, अपन कैसे पता करेंगे, तो अपन इस बार अलग करते हैं, उनने बीडी ज्वाइन कर, अपन एसी से करेंगे, ठीक है। अब सुनो मेरी बात सुनो, अपन पता क्या प्रूव करने जा रहे हैं, अपन क्या चीज ढूँढने जा रहे हैं, अपन एपी अपॉन पीडी, एक तरह से मान लो कि अपन प्रूव कर रहे हैं सर, टू प्रूव, एक नया ही क्वेश्चन शुरू हो गया सर, है ना, एक नया क्वेश्चन ही सर शुरू हो गया। क्या सर, एक नया क्वेश्चन शुरू हो गया सर, एपी अपॉन पीडी हमें प्रूव करना है, AP upon PD is equal to B Q upon QC. Sir ये प्रूव करना है सर, अप्लाई करना और याद रखना तो आपने सिखा दिया कि हाँ यार याद रखना बच्चा ऐसा। अब मेरी बात सुनो गौर से, पहली चीज तो हमको लिखना पड़ेगी कि हमको पी क्यू गिवन दिया गया, पी क्यू गिवन दिया पैरेलल सी डी के, ये गिवन है, P Q is parallel to C D, देखो P Q is parallel to C D, C D या डी सी लिख दो, चलो डी सी लिख दो, कोई समस्या नहीं सर, डी सी। और ए बी पैरेलल डी सी ये भी दिया है sir, A B parallel DC sir ये भी दिया। अब बच्चों इन दोनों से हमने क्या एक, एक समस्या हो रही थी, हमने क्या समस्या का समाधान निकाल लिया, क्या सर दोनों अगर पैरेलल है तो पी क्यू पैरेलल सी डी के, ए बी भी पैरेलल सी डी के, अरे सर तो फिर आपस में तीनों पैरेलल हो गई ना, तो अपन ने तीनों पैरेलल लिख दी sir, A B parallel B C, A B, A B parallel P Q parallel D C, sir तीनों पैरेलल हो गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन निकल के आई इस प्रूविंग के लिए, ठीक है सर, इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। अब हम बनाएँगे एक डायगोनल, इन्होंने बीडी बनाई, जान दो, लेट इट गो अवे, ठीक है, हम एसी को ज्वाइन, ज्वाइन करके काम करेंगे, ठीक है सर, एसी को ज्वाइन करो, एसी को ज्वाइन कर लिया, ठीक है सर। अब मेरी बात कान खोलकर सुन लो बॉस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझा रहा हूँ, ठीक है। इस पॉइंट को अपन नाम दे देते हैं एम, चलो एम नाम दे देते हैं इसको, ठीक है। मेरी बात गौर से सुनना है यार, ठीक है। पी क्यू पैरेलल सी डी है, हाँ है sir, P Q parallel C D है सर, ठीक है। पी क्यू पैरेलल सी डी है सर, पी एम लिख सकते पी क्यू की जगह, हाँ लिख सकते, बिकॉज पी क्यू का ही एक पार्ट है पी एम, तो सर इसकी जगह अपन पी एम सो करके लिखेंगे, so P M is parallel C D. बच्चा ये ट्रायंगल देख यार, A D C in A D C, in triangle A D C, ये अपन इस ट्राइंगल में अप्लाई कर रहे हैं कि सर इसको भूल जाओ बेटा, इसको भूल जाओ, लो मैंने जो छुपा लिया उसको भूल जाओ, बस इतना याद रखो एडीसी। तो सर जब पैरेलल होगी, ये पार्ट इसके पैरेलल है, तो इसका मतलब बीपीटी हाल लग जाएगा। हाँ यार बीपीटी तो लग जाएगा बॉस, तो अपन लिखेंगे बाय बीपीटी, पैरेलल है ना बेटा इसलिए बीपीटी लग जाएगा। By BPT, by basic proportionality theorem, जिसको हम प्रेम से थेल्स थ्योरम भी बुलाते हैं सर, तो क्या बोलेगा सर, ये बोलेगा AP upon PD will be equal to sir AM upon MC, है ना। तो सर जल्दी से लिखते हैं AP upon PD will be, will be equal to AM upon MC, ठीक है सर, इक्वेशन नंबर बॉस वन, ठीक है सर, इतना क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है बॉस। बॉस अब इस ट्राइंगल को भूल जाओ यार, इस ट्राइंगल को भूल जाओ, अब तुम एबीसी ट्राइंगल को देखो, अभी एडीसी देखा, अब एबीसी देखो, ठीक है, ठीक है सर। यार एडीसी बना लूं क्या अलग से? हाँ बना लेता हूं यार, है ना, कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है सर। देखो इधर बनाता हूं, ये है एबीसी, ए बी सी। अब देखना ये जो छोटी सी लाइन एम बी गई ना, M Q, M Q, M Q, ये जो छोटी सी लाइन एम क्यू गया है ना सर, एम क्यू सर ये पैरेलल है बॉस ए बी के। कैसे पैरेलल है बताता हूं, सुनो सुनो, टेंशन ना लो, बताता हूं कैसे पैरेलल है बच्चों। क्या पी क्यू ए बी के भी पैरेलल है? हाँ सर, यहां से तो पी क्यू ए बी के भी पैरेलल है। तो बच्चा यहां लिखेंगे इक्वेशन वन बाय इक्वेशन वन, पूरा पी क्यू, पूरा पी क्यू ए बी के पैरेलल लिख दिया sir, P Q parallel A B. अब पी क्यू का ही छोटा सा हिस्सा एम क्यू है, तो सर पी क्यू अगर ए बी के पैरेलल है तो so M Q will also be parallel, है ना, so M Q will be parallel to A B. देखो boss, M Q is parallel to A B, parallel है सर, बिल्कुल सही बात है। तो सर अगर पैरेलल आ रही है ट्रायंगल के बीच में कोई लाइन तो बीपीटी एक्टिवेट हो जाएगा, बिल्कुल सही, बिल्कुल क्या सुंदर बात कही है, बीपीटी एक्टिवेट हो जाएगा बाय बीपीटी, बाय बीपीटी। अब बीपीटी क्या कहता है सर, पैरेलल के नीचे पैरेलल, सॉरी पैरेलल, देखो पैरेलल पैरेलल के नीचे पैरेलल और उसके नीचे एक पॉइंट, तो सी से शुरू होगा sir, C Q upon Q B. Sir C Q कहां लिखूं, यहीं लिख देता हूं, C Q upon Q B C Q upon Q B is equal to C M upon M A is equal to sir C M upon M A. Reciprocal करो इसका, अभी तुम्हें सब पता चल जाएगा रेसिप्रोकल क्यों हो रहा है। इसका जब तुम रेसिप्रोकल करोगे तो बच्चा ये ऊपर चला जाएगा, क्यूबी, क्यूबी ऊपर चला जाएगा, तो क्यूबी जैसे ही ऊपर जाएगा तो मैं इसको लिखूँगा बी क्यू, क्यूबी भी लिख सकते हो पर बी क्यू लिख लो तो ज्यादा सुंदर लगेगा। और जैसे ही सी क्यू नीचे आएगा तो ये हो जाएगा क्यूसी, ये क्यूसी लिख देना, ठीक है, सी क्यू भी लिख सकते हो पर क्यूसी लिखो, नीडेड क्यूसी है, इक्वल। जैसे ही एम ए ऊपर जाएगा तो इसको ए एम बना दो, जैसे सी एम नीचे आएगा इसको एम सी बना दो, रेसिप्रोकल कर लिया सर, और ये बन गई इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, ये बन गई इक्वेशन नंबर टू। इसको मैं इरेज कर रहा हूं अब, ठीक है, इसको कर दिया इरेज। और सर अब होगा पूरा काम तमाम एक छोटे से क्लाउड में। छोटा सा क्लाउड तो नहीं है सर, ये तो बहुत बड़ा क्लाउड है, हाँ इसमें काम हो जाएगा पूरा खत्म, ठीक है। सर इक्वेशन वन को उठाते हैं और इसके अंदर लिखते हैं बड़े ही प्रेम से। सर इक्वेशन वन है, इक्वेशन वन है AP upon, AP upon PD, AP upon PD is equal to AP upon PD AM upon MC, AM upon MC, ठीक है सर। इक्वेशन वन हो गई, इक्वेशन टू को भी इसी के नीचे लिख दो, इक्वेशन टू को भी ऐसे ही लिख दो बेटा इसके नीचे। इक्वेशन टू है sir B Q upon B Q upon Q C is equal to A M upon M C, A M upon M C. Sir इसका R H S A M upon M C, इसका R H S A M upon M C. देखा रेसिप्रोकल इसीलिए किया था, ये M C upon A M आ रहा था, हमें ए एम अपॉन एम सी जैसा चाहिए था तो रेसिप्रोकल कर दिया बॉस, तो वैसे ही आ गया। अब इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू से अपन को क्या मिला, हमको एक रिजल्ट मिला सर, ये और ये इक्वल हो जाएगा। तो let us write AP upon B Q is equal to AP upon PD. Sir क्या लिख रहे हो आप, तो अपन लिखेंगे बाय इक्वेशन वन एंड टू, बस ये हेडिंग लिख लेना, by equation number one and two. एक तरह से अपन ने दूसरा नया क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया एक। By equation one and two we can say that B Q upon, sorry AP upon PD AP upon PD sir is equal to BQ upon QC, BQ upon QC। लीजिए दोस्त, यही हमें प्रूव करना था, AP upon PD is equal to BQ upon QC, AP upon PD is equal to BQ upon QC आ गया, इससे ये कंपेयर कर दिया, हैंड्स प्रूव्ड। ठीक है दोस्त, समझ आई क्या बात? <clears throat> समझ तो आई होगी, 110% समझ आ गई होगी बात, है ना। चलो done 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 sir, बिल्कुल डन। ठीक है, चलिए सर जल्दी से इसको करते हैं क्लीन एंड क्लियर। ठीक है, इसको करते हैं क्लीन एंड क्लियर और हमारा सेशन यहां होता है समाप्त। भाई triangles के छह क्वेश्चन करें, पांच नहीं छह क्वेश्चन, क्योंकि सर ये फिफ्थ क्वेश्चन तो तब होगा ना जब अपन AP upon PD is equal to BQ upon QC prove कराएंगे, है ना। डायरेक्ट अगर दो मार्क्स का आ जाए ये क्वेश्चन तो डायरेक्ट कर सकते हो, ये याद रखना बस कि सर ट्रेपेजियम में जब बीच में एक लाइन पैरेलल आ जाए किसी भी एक लाइन के तो AP upon PD is equal to BQ upon QC ये होगा। अगर दो मार्क्स में आ जाए, तीन मार्क्स में आ जाए तो भैया पूरा प्रूफ करने के बाद ये करना, ठीक है, समझ में आ गया? ठीक है सर। तो दोस्त आप इस सेशन के सारे क्वेश्चंस प्लीज यार खुद से भी अटेम्प्ट करना। मुझे उम्मीद है कि आपने सबने ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे होंगे, मेरे साथ करे होंगे। अगर नहीं करें तो बॉस प्लीज यार कर लेना, तब तो मजा आएगा, मेरी भी मेहनत अच्छे से सफल हो जाएगी और आपकी भी, राइट। आप हमारी वेबसाइट पे भी पढ़ाई कर सकते हो, वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. आप जाइए इस वेबसाइट पे और आराम से इस वेबसाइट पर अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कीजिए बॉस, है ना। सारे वीडियोस आप देखेंगे, they are free of cost boss, they are free of ads on website boss. यार quality education and that too free of cost, मजा ही मजा है, राइट, है ना, मजा ही मजा है यार, क्या चाहिए। हमारी टीम Magnet Brains की पूरी टीम, फैकल्टीज, उनके पीछे पीपीटी बनाने वाले लोग हैं यार, बहुत लोग हैं यार, थंबनेल्स बनाने वाले लोग हैं, they all are working for you only and that too free of cost, right. Quality education से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा बॉस, भले ही पैसा ना ले रहे हो हम, लेकिन क्वालिटी एजुकेशन आपको हमेशा मिलेगी। और we are always trying to enhance our quality. हमारे वीडियोस की क्वालिटी, हमारे स्लाइड्स की क्वालिटी, हमारे कैमरा क्वालिटी, लाइट क्वालिटी, एक एक चीज देख लो भाई। और क्वालिटी एजुकेशन कंटेंट तो टॉप नॉच है ही, है ना। It is all for you, सब कुछ आपके लिए।
राइट। तो बॉस पढ़ाई करते रहो और मस्त बढ़िया से आगे रहो, सबसे आगे रहो बॉस। ट्राई करो कि अपने, अपने आप से आगे रहो, अपने आप को इंप्रूव करो डे बाय डे, ठीक है। आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा Magnet Brains ऐप, मिल जाए तो उसको जल्दी से इंस्टॉल पे क्लिक कर देना, इंस्टॉल हो जाएगी। उसको रिव्यू भी करना, रेट भी करना और मजे से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना बॉस, ठीक है। I hope आपको ये सेशन में मजा आया होगा। सेशन को लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चलो भाई बेटा, जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.